सबसे पहले आप यहाँ पे लाइव प्रूफ देख लो। यहाँ पे मेरे फ़ोन पे से जो भी ट्रांजैक्शन हुआ है, जिन लोगों को मैंने पैसा भेजा है और पैसा अपने फ़ोन पे पे मंगवाया है, वो सारे ट्रांजैक्शन यहाँ पे शो हो रहा है। आप यहाँ पे लाइव प्रूफ खुद ही देख सकते हो। जैसे कि मैंने आज यहाँ पे आठ अप्रैल को तीस रुपये मैंने भेजा था यहाँ पे बिरयानी वाले को, तो यहाँ पे फ़ोनपे का statement शो हो रहा है। सबसे पहले आप यहाँ पे लाइव प्रूफ ही देख लो, जो भी ट्रांजैक्शन मेरे फ़ोन पे से हुआ है वो सारे ट्रांजैक्शन यहाँ पे शो हो रहा है। आप जब से फ़ोन पे चला रहे हो, आप मान के चलो पाँच साल से फ़ोन पे चला रहे हो या दो साल से फ़ोन पे चला रहे हो, और आपको जितने दिनों का फ़ोन पे का ट्रांजैक्शन चाहिए आप उसे अपने फ़ोन में download करके देख सकते हो। कैसे देखना है फ़ोन पे का statement download कैसे करना है। अगर आपको भी दोस्तों फ़ोन पे का statement download करना है या फिर आप उसे निकालना चाहते हो, बहुत बार ऐसा होता है कि आप किसी को पैसा भेजते हो फ़ोन पे से या फ़ोन पे में पैसा मंगवाते हो। कई बार होता है कि आप अपनी गर्लफ्रेंड को मार्केटिंग कराने के लिए, शॉपिंग कराने के लिए या अपने दोस्त को पार्टी करने के लिए पैसा भेजते हो, लेकिन आपको ध्यान नहीं होता है, यानी कि बहुत सारे रीज़न होता है जिसकी वजह से आपको फ़ोन पे से आप जो भी ट्रांजैक्शन करते हो तो आपको याद नहीं होता है। तो आप उसे क्या करते हो, उस ट्रांजैक्शन को निकालने के लिए आप statement को निकालने के लिए बैंक में जाते हो। तो आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, आप घर बैठे फ़ोन पे का statement निकाल सकते हो, ट्रांजैक्शन निकाल सकते हो। कैसे निकालना है इसके लिए आपको वीडियो को पूरा स्टेप बाय स्टेप वॉच करना है। इस वीडियो को देखने के बाद आप फ़ोन पे का statement बिल्कुल आसानी से निकाल पाओगे। कैसे निकालना है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में फ़ोनपे को ओपन कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फ़ोनपे को ओपन कर लेता हूँ। फ़ोनपे को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे में हिस्ट्री का। हिस्ट्री के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। हिस्ट्री के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फ़ोनपे से आप जो भी ट्रांजैक्शन किए होंगे वो सभी ट्रांजैक्शन यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। मल्टीपल ट्रांजैक्शन यहाँ पे शो हो जाएगा। और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, आप ध्यान से समझिएगा इसको, तभी आप फ़ोनपे का ट्रांजैक्शन निकाल सकते हो। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फिल्टर का और एक यहाँ पे download statement का। इसका मतलब ये हुआ कि आप फिल्टर के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे अप्रैल महीना में या मार्च महीना में आप फ़ोनपे से जो भी ट्रांजैक्शन किए होंगे वो यहाँ पे शो होगा, ठीक है। जैसे कि मान लो कि मैं अप्रैल महीना का ट्रांजैक्शन देखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट करके यहाँ पे अप्लाई करूँगा। अप्लाई करने के बाद सिर्फ और सिर्फ मुझे यहाँ पे अप्रैल महीना का ट्रांजैक्शन दिखाएगा। यहाँ पे आप लाइव प्रूफ देखो। अगर आपको फ़ोन पे का statement download करना है, आपको एक महीने का statement download करना है या दो महीने का statement download करना है, तो आप कैसे करोगे? इसके लिए दोस्तों यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है download statement के ऑप्शन पे। download statement के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन मिलेगा, एक यहाँ पे लास्ट थर्टी डेज का, एक महीना का, और यहाँ पे लास्ट तीन मंथ का नब्बे दिनों का, और यहाँ पे लास्ट छः महीना का, और एक यहाँ पे लास्ट एक साल का। आपको जितने दिनों का फ़ोन पे का ट्रांजैक्शन चाहिए, statement चाहिए, आप यहाँ पे download कर सकते हो, निकाल सकते हो। जैसे मान लो कि आपको नब्बे दिनों का फ़ोन पे का statement चाहिए तो यहाँ पे नब्बे दिन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे प्रोसीड कर देंगे तो statement जो है वो सक्सेसफुली download हो जाएगा। अगर आपको मान के चलो कि एक साल का statement निकालना है तो आप कैसे निकालोगे? इसके लिए यहाँ पे लास्ट 365 डेज को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे प्रोसीड कर देंगे तो आपका statement जो है वो download हो जाएगा। अभी यहीं पे रुकिए, आपको मैं और ट्रिक्स बताता हूँ। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कस्टम डेट रेंज, समझ रहे हो। अगर आपको phonepe का दो महीना का ट्रांजैक्शन निकालना है तो आप कैसे निकालोगे, इसके लिए यहाँ पे कस्टम डेट रेंज के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और आपको कब से कब कितने दिनों का statement चाहिए वो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। जैसे मान लो कि जनवरी से आपको फरवरी तक का statement चाहिए, तो जैसे कि मान लो कि मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया और मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ यहाँ पे 2024 और यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। और यहाँ पे आपको जनवरी से लेके फरवरी तक का statement चाहिए तो यहाँ पे फरवरी को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करने के बाद यहाँ पे आप ये देखो, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टार्ट फ्रॉम का और एक यहाँ पे एंड ऑन का। यहाँ पे इसका मतलब ये हुआ कि आपको जनवरी से लेके फरवरी तक का जो भी ट्रांजैक्शन हुआ होगा आपके फ़ोन पे से वो सारा statement यहाँ पे download हो जाएगा। और इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सिंपली क्लिक करेंगे प्रोसीड के ऑप्शन पे। प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये देखो statement download होना स्टार्ट हो गया है और सक्सेसफुली आपके फ़ोन में statement जो है वो download हो गया है। अब आपको इस statement को देखना कैसे है, देखने के लिए यहाँ पे व्यू statement के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। व्यू statement के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में एक ड्राइव को ओपन कर लेना, या आपको इस pdf को देखने के लिए आप गूगल ड्राइव को ओपन कर सकते हो, या फिर आपको डॉक्यूमेंट स्कैनर को ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ ओपन। ओपन करने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ये देखो लाइव प्रूफ, आप यहाँ पे ये देखो statement जो है वो download हो गया है। यानी कि आप अगर एक दिन में 10 पेमेंट करते हो phonepe से तो दसों statement यहाँ पे शो होगा। एक दिन में अगर आप 100 करते हो या 50 करते हो तो वो सारा statement आपका phonepe में download हो जाता है। phonepe का statement आप बिल्कुल आसानी से download कर सकते हो। तो इस तरह से दोस्तों बिल्कुल आसानी से अगर आप भी चाहते हो कि घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से phonepe का statement download करूँ तो बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हो बिना बैंक जाए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you.